हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगी बालों की लंबाई बढ़ाने, उसको घना और मोटा करने का एक ज़बरदस्त होम रेमेडी। ये होम रेमेडी आपके बालों को हेल्दी करेगा, आपके बालों की ग्रोथ को बढ़ाएगा। साथ में आपके बालों में अगर डैंड्रफ की प्रॉब्लम है, बालों की ग्रोथ रुक गई है, तो आपके बालों की ग्रोथ को बढ़ाने के साथ उसको सिल्की बनाएगा, उसमें चमक ला देगा। तो बिना टाइम वेस्ट के हम आगे बढ़ते हैं, जानते हैं कि इसे किस तरह से बनाकर हमें इस्तेमाल करना है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि एक aloe vera का लीफ लेना है और इसके जेल को इस तरह से आपको, ये देखिए ये जेल होता है aloe vera का, इसको आपको इस तरह से एक क्लीन बाउल में यानी कि एक खाली कटोरी में आपको इसके जेल को अलग करना है। Aloe vera में सेवेंटी टाइप के न्यूट्रिशन होते हैं जो बालों को हेल्दी बनाने के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं। ये हमारे बालों की ग्रोथ को बढ़ाता है, बालों में चमक लाता है। तो ये देखिए इस तरह से आपको aloe vera के जेल को एक खाली कटोरी में निकाल लेना है। अब आपको क्या करना है फ्रेंड्स कि लगभग पाँच लहसुन की कली लेना है आपको और लगभग एक इंच अदरक का टुकड़ा, और इन दोनों को अच्छे से साफ़ कर लेना है, क्लीन कर लेना है। ये दोनों हमारे किचन में हमेशा मौजूद होते हैं। और एक कुटनी के हेल्प से आपको इसको अच्छे से कूट लेना है। ये देखिए अच्छे से क्रश कर लीजिए ताकि इसका जूस हम अच्छे से निकाल पाएँ। जैसा जैसा मैं आपको बता रही हूँ फ्रेंड्स, वैसे वैसे आप इसको इस्तेमाल कीजिए। ये बहुत ही ज़बरदस्त घरेलू नुस्खा है और इसको बना के इस्तेमाल करना भी बहुत आसान है। ये देखिए जैसा आप देख सकते हैं ये अच्छे से क्रश हो गया है। तो आपको क्या करना है कि एक छन्नी की मदद से आपको इसके रस को अलग कर लेना है। हमने इसमें गार्लिक यानी कि लहसुन का इस्तेमाल किया है। लहसुन में एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टीज़ होती है। ये हमारे स्कैल्प में इन्फेक्शन को दूर करता है, हमारे स्कैल्प में जो जर्म्स और बैक्टीरिया होता है इसको ये किल करता है। साथ में लहसुन में विटामिन सी होता है जो हमारे बालों में कोलेजन प्रोडक्शन को बूस्ट करता है। ये हमारे Hair Growth को स्टिमुलेट करने के लिए भी लहसुन जो होता है ये बहुत ही ज़बरदस्त होता है। हमने इसमें अदरक का भी इस्तेमाल किया है। अदरक हमारे बालों की ग्रोथ को बढ़ाने के लिए बहुत अच्छा होता है। ये हमारे बालों में जो डैंड्रफ की समस्या होता है अदरक उसको दूर करता है। साथ में बालों की जड़ों को ये बहुत ज़्यादा मजबूत कर देता है। जैसे कि आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कि हमने aloe vera के जेल में इस तरह से अदरक और लहसुन के रस को ले लिया है। इस नुस्खे को और भी ज़बरदस्त बनाने के लिए हम इसमें डालेंगे लगभग एक चम्मच नारियल का तेल। इसमें विटामिन ई होता है जो हमारे बालों की ग्रोथ के लिए बहुत अच्छा है। ये हमारे बालों को मॉइस्चराइज करता है। ये देखिए अब आपको क्या करना है, इन चारों को एक बार अच्छे से मिला लेना है। ये देखिए अच्छे से मिक्स होने के बाद हमारा नुस्खा बनके तैयार है। तो आपको क्या करना है फ्रेंड्स कि नहाने से एक घंटा पहले आपको इस तरह से एक कॉटन लेना है और कॉटन में इस तरह से डिप करके आपको अपने बालों की जड़ों में अच्छे से अप्लाई कर लेना है। अच्छे से बालों की जड़ों में अप्लाई करने के बाद आप एक घंटे के लिए इसको छोड़ दीजिए। उसके बाद एक घंटे के बाद आप अपने बालों को किसी भी हर्बल शैम्पू से क्लीन कर लीजिए। ये बहुत ही ज़बरदस्त घरेलू नुस्खा है फ्रेंड्स। अच्छे रिजल्ट के लिए आप इसे वीक में कम से कम एक से दो बार ज़रूर इस्तेमाल करें और बहुत तेज़ी से आप अपने बालों की ग्रोथ को होते हुए देखेंगे। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसको लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ में आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए ताकि इस तरह के अच्छे अच्छे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। Thank you.